हेलो डिफेंस एस्पेरेंट्स, आई ओप यूटीब चूनल डिफोर्ट डिफेंस, यदि आप भी यारफोर्स ने भी आर्मी या फिर कोश्ट कर्ट की एक्सम के तरियरी कर रहे हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल से जूरे रहे हैं, क्योंकि इस चैनल मे मैं यारफोर्स, ने भी आर्मी और कोश्ट की एक्सम से जूरे जितने भी विसलिवास है, पूरा कवर करवाने वाला हूँ, चाहिए वो इंगलिस हो, जी के हो, रिजनिंग हो, या फिर मैट्स हो, या फिर फिजिक्स हो, सब कुछ, और साथ ही साथ आपको प्रूफर इंफ और फिजिकल जोगरिफी जो है, एक सीरीस के तहिस चलेगा, या निपकी यहाँ पे चार या पाच वीडियोस आएंगे, और चार या पाच वीडियोस में से मैं पूरा से लिवस करवाने के कोशिस करूँगा, तो चलिए, आज के वीडियो के जब पहला क्वेशन है, वो है तो इसका जो सही जवाब होजएगा, वो होजएगा, आपसा नमबर C, इंडिया एंड पाकिस्तान, रेट क्लिप रेखा, इंडिया और पाकिस्तान की बीच की अंतरास्ट्रियोस सीमा है, नेक्स क्वेशन, क्वेशन नमबर 2, डुरन लाइन इस ते इंटरनेशनल बोडर दो रेखा किन दो डेशो की अंतरास्ट्रियोस सीमा है, तो इसका सही जवाब होजएगा, अपसान नमबर D, अपाकिस्तान,정 क्वेशन नमबर 3, मेकमों लाइन इस ते इंडरनेशनल बोडर अपनिस्तान अंड पाकिस्तान, दो रेखा जो है, वो अपकानिस्तान और पाकि एकस्तान के बीच के अंतराष्ट्रिया सीमा है. Next question, question number three. Mack mohon line is the international border of which countries? Mack mohon रेखा कि इन दो देशों की अंतराष्ट्रिया सीमा है. तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा. India and China. So, Mack mohon line is the international border between India and China. Mack mohon रेखा, इन दो देशों की अंतराष्ट्रिया सीमा है. Next question, question number four. Where is India's permanent research station Daksin Gangotri? भारत का इस्ताई अनुशन दो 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 कहा इस्तित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B. Antarctica. So, India's permanent research station Daksin Gangotri is situated in Antarctica. भारत की इस्ताई अनुशन धान के इस्तित है? Next question, question number five. इंद्रबति हाईडरोट्रिक प्रोजेक्ट बिलोंस तो इस्तित है? इंद्रबति हाईडरोट्री प्रोजेक्ट किस राज़य में है? तो इसका सही जवाब बजाएगा option number B. ओरिशा. इंद्रपती Hydroelectric Project belongs to Orisha इंद्रपती Hydroelectric Project जो है वो Orisha राजय में इस्तित है Next question, question number 6 Which of the following is the second longest river bridge in India निमनलिकित में से कौन भारत में दूसरा सबसे लंबा नदी पूल है तो इसका सही जवा हो जाएगा महात्मा गांदी से तू, option number B महात्मा गंदी से तू जो है वो भारत का दूसरा सबसे लंबा नदी पूल है महात्मा गंदी से तू is the second longest river bridge in India Next question, question number 7 Which among the following is the longest river bridge in India निमनलिकित में कौन सा भारत में सबसे लंबा नदी पूल है तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा option number A बोगी बिल जो की आशा में मौझूद है बोगी बिल is the longest river bridge in India बोगी बिल भारत का सबसे लंबा नदी पूल है Next question, duncan passage is located between duncan mark किसके बीच स्थित है तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number A duncan passage is located between south and little अंदमान So duncan mark south and little अंदमान की बीच में इस्थित है Next question, question number 9 Shomashila Dam is located in which state? Shomashila Bad किस राज्य में इस्थित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C अंद्रपरदेश The Shomashila Dam is located in अंद्रपरदेश Shomashila Bad अंद्रपरदेश राज्य में इस्थित है Next question, question number 10 Which state is known as the sugar bowl of India? किस राज्य को भारत का sugar bowl कहा जाता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा option number D उत्रपरदेश उत्रपरदेश को भारत का sugar bowl कहा जाता है Next question, Gulf of Manor is situated along the coast of which state? Gulf of Manor किस राज्य के तरपरिस्थित है? इसका जो सही जवाब हो जाएगा option number B Tamil Nadu So Gulf of Manor is situated along the coast of Tamil Nadu Gulf of Manor Tamil Nadu राज्य के तरपरिस्थित है Next question, question number 12 Which is the highest dam in India? भारत का सबसे उचाबाद कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number B तेहरी दाम तेहरी दाम is the highest dam in India भारत का सबसे उचाबाद तेहरी बाद है Next question Question number 13 Which is the biggest dam in India? भारत का सबसे बरे बाद कौन सा है? इसका सही जवाब हो जगा option number A सर्दार सरुवाद डेम सर्दार सरुवाद डेम जो है? वो भारत का सबसे बड़ा डेम है So, सर्दार सरुवाद डेम is the biggest dam in India Next question Question number 14 Which is the highest waterfall in India? भारत का सबसे उचा जड़ना कौन सा है? तो इसका भी सही जवाब हो जगा option number A जोग और किर्शोपः waterfalls Is the highest waterfall in India? भारत का सबसे उचा जड़ना जो है? जोग या फिर गिर्शोपः waterfalls है? Next question Question number 15 Which is the southernmost hill ranges of India? भारत का सबसे उचा जड़ना कौन सा है? तो इसका सबसे उचा जवाब हो जाएगा Cardamom Hills Cardamom Hills is the southernmost hill ranges of India भारत का सबसे उचा जड़ना कौन सा है? Next question Question number 16 The foothills zones of Himalayas is known by which name? Himalayas के तलहटी से तरक किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number B Siwalik So the foothills zone of Himalayas is known by Siwalik Next question Question number 17 The Andaman group of islands and the Nikubal group of islands are separated by which of the following channel? Andaman deep somehow और Nikubal deep somehow नेमन लिखित में से किस channel द्वारा अलग किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number A 10 degree channel Andaman group of islands and Nikubal group of islands are separated by 10 degree channel Andaman deep somehow और Nikubal deep somehow को 10 degree channel से अलग किया जाता है Next question Question number 18 Which state of India has the longest coastline? भारत के किस राज्य में सबसे लंबी त्रिखा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number A गुजराट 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 हैस दर लॉंगेस्ट कोस्ट लाइन आफ इंडिया भारत के गुजराट राज्य में सबसे लंबी त्रिखा है? इन लेंड लेक औफ इंडिया भारत के सबसे बड़ी अंतरदेशी जील जो है वो सामबर जील है Next question Question number 20 Which is the largest natural fresh water lake of इंडिया? भारत के सबसे बड़ी प्राकृतिक मीठे पानी का जील कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number A उलर लेक उलर जील जो है वो भारत के सबसे बड़ी प्राकृतिक मीठे पानी का जील है उलर लेक is the largest natural fresh water lake of इंडिया Next question Question number 21 Silent Valley is situated in which state? Silent Valley किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number B Kerala Silent Valley is situated in Kerala Silent Valley के राज्य में स्थित है Next question Which is the oldest oil refinery in India? भारत में सबसे पुराने तेल रिफाइनरी कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number B Dig Boy Refinery Dig Boy Refinery is the oldest oil refinery in India भारत में सबसे पुराने तेल रिफाइनरी जो है? वो Dig Boy Oil Refinery है Next Question number 23 Which of the following is the largest mangrove forest in the world? निमने में से कौन दुनिया में सबसे बड़ा mangrove forest है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Option number A Sundarban mangrove forest Sundarban mangrove forest is the largest mangrove forest in the world Sundarban mangrove forest जो है? वो दुनिया में सबसे बड़ा mangrove forest है Next Question number 24 Which of the following lakes is situated on the west coast of India? निमने लिकित में से कौन सी जील भारत की पस्रिमी तड़ पर इस्तित है? तो इसके सही जवाब हो जाएगा Astamudhi Astamudhi Lake is situated on the west coast of India Astamudhi जील जो है वो भारत के पस्रिमी तड़ पर इस्तित है Astamudhi Lake Astamudhi Lake is situated on the west coast of India Astamudhi Lake जो है option B वो भारत के पस्रिमी तड़ पर मौझूद है Next question Which of the following causes maximum rate for in India? भारत में अधिक्तम बर्षा बर्षा के लिए निमने लिकित में से कौन जिम्मेदार है? या फिर कह सकते हैं किसके कारण भारत में सबसे ज्यादा बर्षा होता है तो इसका जो सही हो जाएगा हो जाएगा option number D South West Monsoon दक्सिन पस्रिमी मौझूद के वज़े से भारत में सबसे ज्यादा बारिश होता है So South West Monsoon causes maximum rainfall in India तो आज बस ये 25 questions ही लेका आया हूँ अगले वीडियो में 26 से लेकर और 25 questions लेका आऊँगा यानि 26 से लेकर 50 questions तक रहेगा तो ऐसे ही बतलब total around 125 तक का question होगा Indian physical geography से जुर्य होए तो आप चैनल से जुर्य लिएगा अगर वीडियो कच लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए आगे भी ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर जिए और कोई भी डावट हो तो कॉमेंट करे और वीडियो का पीटेप मेरे टेलिग्रम चैनल पर मिल जाएगा जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा थेंक यू दन्यबाद बहुत बहुत सुक्रिया झाल झाल